तो अगर आप ढूंढ रहे हैं best sandwich maker in India, restaurant restaurant style वाला sandwich maker आप ढूंढ रहे हैं या फिर ग्रिल टाइप वाला sandwich maker आप ढूंढ रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का होने वाला है। आप एकदम सही वीडियो पे आ चुके हैं। मैंने काफ़ी सारे पैरामीटर्स ध्यान में रखे थे और जब मैं सर्च कर रहा था तो मुझे मिला कई सारे जो sandwich maker है मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल हैं और बहुत पुअर क्वालिटी में वो आ रहे हैं। अगर आपने किसी गलत डिसीजन को ले लिया तो आपको पछताना पड़ेगा, क्योंकि sandwich maker का पाला हमारा सुबह शाम पड़ता है। आजकल सैंडविचेस लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और sandwich maker के साथ में आप ग्रिल्स भी कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो वहीं अगर वो sandwich maker कहीं से टूट रहा है या फिर हीटिंग प्रॉपर नहीं दे रहा है, ठीक से काम नहीं कर रहा है, उस पर नॉन स्टिक जो प्लेट्स होती है वो ठीक से काम नहीं कर रही है, तो आपका जो मूड है वो ऑफ हो जाएगा। लेकिन आज के इस वीडियो में मैंने इतने अच्छे अच्छे पैरामीटर्स ध्यान में रखे और मैंने कई सारे लिस्ट में शामिल किए थे sandwich maker, उनमें से मैंने फाइनली पांच ऐसे sandwich maker निकाले हैं जिनमें से आप कोई भी लेते हैं तो आपका डिसीजन हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही होगा। तो ये वीडियो आप देखते रहिए अगर आप सच में एक sandwich maker ढूंढ रहे हैं बहुत बढ़िया सा। चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Shopping Guru India. मेरा मिशन आपको बहुत सही प्रोडक्ट रिकमेंड करना है, आपका पैसा सही जगह इन्वेस्ट कराना है और आपकी शॉपिंग को बहुत ज़्यादा इजी कराना है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, मेरा काम पसंद आता है, तो प्लीज़ नीचे जो लाल कलर का बटन दिया है उसे दबा दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और मैं और भी अच्छे अच्छे कंटेंट्स लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, अगर आप बात की जाए एक sandwich maker लेने से पहले क्या क्या क्राइटेरियाज है जो हमें ध्यान में रखना चाहिए, पर्सनली मैंने ये सिलेक्ट किए हैं। सबसे पहला क्राइटेरिया, ब्रांड्स काफ़ी अच्छी होनी चाहिए जो ऑलरेडी इसमें काफ़ी अच्छा काम कर रही हो। दूसरा क्राइटेरिया मैंने लिया है कम से कम दो स्लाइस, मतलब कि जो दो ब्रेड्स हैं वो उस पर रख जानी चाहिए और दो तो एक बार में बन जानी चाहिए ब्रेड्स हमारे सैंडविच। तीसरा क्राइटेरिया मैंने लिया है जो नॉन स्टिक कोटिंग है फूड ग्रेड की होनी चाहिए और ये कोटिंग सच में भी नॉन स्टिक होनी चाहिए, ना कि कहने से। तो ये भी मैंने ध्यान में रखा है। चौथा क्राइटेरिया, वन ईयर की वारंटी मिनिमम होनी चाहिए। पांचवा क्राइटेरिया, जो sandwich maker है उसका ग्रिल टाइप का sandwich maker होना चाहिए, मतलब जो प्लेट्स है उसकी ग्रिल टाइप की होनी चाहिए, जो रेस्टोरेंट स्टाइल जिसे हम कहते हैं वैसी होनी चाहिए। और सबसे आखिरी क्राइटेरिया जो मैंने बहुत ज़्यादा ध्यान में रखा है और उसी को मद्देनजर रखते हुए ये सारे ही पांच sandwich maker मैंने top five sandwich maker select किए हैं, वो है बिल्ड क्वालिटी। क्योंकि मैंने देखा जब मैं रिसर्च कर रहा था तो मैंने देखा कि सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है वो ब्रेकेज की आ रही है, टूट टूटने की आ रही है, हैंडल्स टूट रहे हैं तो कहीं से कुछ टूट रहा है। तो फिर मैंने सिलेक्ट किए हैं ऐसे sandwich maker जो आपको अच्छी बिल्ड क्वालिटी में मिलते हैं और टूटने के चांसेस बिल्कुल कम होंगे। तो ये क्राइटेरियाज मैंने ध्यान में रखे हैं। तो दोस्तों, best sandwich maker in India की लिस्ट में हमने नंबर पांच पे लिया है। हम पीछे से शुरू करेंगे, पांच से एक तक जाएंगे। हमने नंबर पांच पे लिया है प्रेस्टीज कंपनी का ये वाला मॉडल, काफी बढ़िया मॉडल है। इसका मॉडल नंबर मैं नीचे डाल दूंगा। ये लेटेस्ट मॉडल है, इसके पहले एक मॉडल चलता था जो काफी ज्यादा इंडिया में अभी भी चल रहा है, लेकिन उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी, उसको ध्यान में रखते हुए कंपनी ने ये न्यू लॉन्च किया है, इसकी बिल्ड क्वालिटी पहले वाले से काफ़ी बेटर है। तो आप ये जो मॉडल नंबर मैंने लिखा है इस पे ही जाइएगा, काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। 800 वोट में ही आपको मिलता है। और अगर बात की जाए इसके अदर फीचर्स के बारे में तो इसकी बॉडी हाई हीट रेजिस्टेंस वाली बनाई गई है, तो काफ़ी अच्छी ड्यूरेबिलिटी आपको मिल जाती है। न्यू डिज़ाइन, ड्यूरेबल लुक और एल्यूमिनियम ग्रिल आपको इसका मिलता है। जो बेस है वो एल्यूमिनियम ग्रिल टाइप का मिलता है। पावर इंडिकेटर्स आपको इसमें मिल जाते हैं रेड और ग्रीन टाइप के। 800 वोट्स में ही आपको मिलता है और इसके लीड में लॉक आपको मिलता है। नॉन स्टिक की कोटिंग इसमें काफ़ी बढ़िया की हुई है और उसके रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं। वारंटी की अगर बात की जाए तो वन ईयर की आपको वारंटी इस पर मिल जाती है। वेट की अगर बात की जाए तो 1.3 केजी वेट में ही आपको मिलता है। तो दोस्तों ये sandwich maker बहुत अच्छा सा ब्रीफ केस जैसा दिखता है, हैंडल के साथ में आता है और इसके बेस भी काफी अच्छे हैं, कहीं भी आप रखेंगे काफी स्टडी लगता है। बात की जाए इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो ये पंद्रह सौ पंचानवे रुपए का इसका एमआरपी है, लेकिन अभी इसमें ऑफर चल रहा है तो बारह सौ रुपए के लगभग ये आपको मिल जाएगा इस समय। करंट प्राइस अगर आपको जानना है, ऑफर प्राइस जानना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हैं, वहां जाके आप चेकआउट कीजिएगा। लेकिन ये पूरा वीडियो देखने के बाद तो दोस्तों best sandwich maker in India की लिस्ट में हमने नंबर चार पे लिया है हेवल्स कंपनी का बिग फिल 900 वॉट में ये आपको मिलता है। काफी फास्ट इसमें हीटिंग होती है और काफी बढ़िया ड्यूरेबिलिटी और बिल्ड क्वालिटी इसकी काफी अच्छी है। इसके टॉप में आपको एसएस का प्लेट मिलता है जो काफी बढ़िया इसको ड्यूरेबिलिटी और स्ट्रेंथ देता है। ओवरऑल ये भी ब्रीफ केस की जैसा दिखता है, हैंडल के साथ में आता है। और अगर बात की जाए इसके अदर फीचर्स के बारे में तो दो सैंडविचेस के लिए काफी बढ़िया रहता है और नॉन स्टिक कोटिंग इसमें भी काफी अच्छी है, काफी अच्छे रिजल्ट्स इसके हैं। हैंडल के साथ में आपको लॉक्स अरेंजमेंट देखने को मिलता है, तो लॉकिंग अरेंजमेंट आपको आसानी से मिल जाता है। पावर इंडिकेटर्स इसमें भी आपको देखने को मिलते हैं रेड और ग्रीन। स्टेनलेस स्टील का कवर टॉप दिया हुआ है जिससे इसका लुक और भी ज़्यादा परफेक्ट हो जाता है और काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ इसको मिलती है। दो साल की वारंटी के साथ में ये आपको मिलता है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। बात की जाए इसकी वेट के बारे में तो 1.5 केजी वेट में ये आपको मिलता है। तो दोस्तों ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए अगर आपका बजट दो हज़ार रुपये है, क्योंकि ये कॉस्ट करता है आपको, ऐसे तो ये तीन हज़ार दो सौ रुपये के लगभग है एमआरपी, लेकिन ये अभी ऑफर में आपको दो हज़ार या इक्कीस सौ रुपये के लगभग मिलता है। इसका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, जरूर ये वीडियो देखने के बाद में चेकआउट कीजिएगा। तो दोस्तों best sandwich maker in India की लिस्ट में हमने नंबर तीन पे लिया है आईबेल का एस एम फाइव जीरो वन पाँच सौ एक वाला मॉडल। काफी जबरदस्त मॉडल है, पंद्रह सौ वॉट की कैपेसिटी में आपको मिलता है, तो बहुत फास्ट तरीके से इसमें हीटिंग होती है, काफी अच्छा बिल्ड क्वालिटी इसने बनाया हुआ है। सबसे मेन बात, दो साल की वारंटी भी आपको ब्रांड देती है और इसके रिजल्ट्स और इसके फीडबैक भी काफी अच्छे हैं। बात की जाए अगर इसके अदर फीचर्स के बारे में तो इसकी बॉडी पूरी शॉक प्रूफ आपको मिलती है, काफी बढ़िया पावर इंडिकेटर्स के साथ में ये आपको मिलता है। इसमें ऑयल ट्रे भी आपको देखने को मिल जाती है।
सिक्योरिटी लेच इसमें दिया हुआ है तो आसानी से आप लॉक कर सकते हैं। नॉन स्टिक कोटिंग आपको इसमें मिलती है अच्छी बढ़िया वाली। स्टेनलेस स्टील का कवर टॉप इस पे दिया हुआ है जो इसके लुक्स को भी अच्छा करता है, साथ में इसकी बिल्ड क्वालिटी को मजबूत करता है। और बात की जाए इसके वेट के बारे में तो 2.3 केजी वेट में यानी कि काफ़ी हैवी बिल्ड आपको मिलता है। तो दोस्तों अगेन अगर आपका बजट दो हज़ार रुपये के लगभग है तो मैं आपको कहूँगा कि आप इसे भी कंसिडर कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट ये आपको दे सकता है। वैसे इसका प्राइस तीन हज़ार दो सौ रुपये के लगभग है, लेकिन अभी आपको दो हज़ार रुपये के लगभग मिल रहा है। इसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर जाके चेकआउट कीजिएगा। तो दोस्तों best sandwich maker in India की लिस्ट में हमने नंबर दो पे लिया है। ये बात बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, नीचे जो लाल कलर का बटन दिया है प्लीज़ उसे दबा दीजिए, मैं आपसे दोबारा मिलना चाहूँगा। और अगर ये वीडियो आपको सच में पसंद आए और काम का लगे प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। बात की जाए अगर दूसरे बेस्ट वाले sandwich maker के बारे में तो हमने लिया है बोरोसिल का ये वाला मॉडल, बहुत ज़्यादा चलता है और बोरोसिल ने इस बार काफ़ी अच्छा काम किया है। एक बहुत अच्छी टेक्निक उन्होंने यूज़ की है। इन्होंने जो हैंडल्स दिए हैं वो स्टेनलेस स्टील के दिए हैं। इन्होंने मार्केट में देखा कि जितने भी ब्रांड हैं जो प्रोवाइड कर रहे हैं उनके जो हैंडल्स हैं उनकी ब्रेकिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इन्होंने एस एस के मटेरियल यूज़ किए हैं और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी में ये बोरोसिल का sandwich maker निकाला है। तो काफ़ी बढ़िया रहेगा आपके लिए। एक हज़ार वाट की कैपेसिटी में आपको मिलता है, तो बहुत अच्छे से फास्ट तरीके से आपकी इसमें कुकिंग हो जाती है। बात की जाए अगर इसके अदर फीचर्स के बारे में, हीटिंग इसकी काफ़ी फास्ट है क्योंकि थाउजेंड वाट ही आपको मिलता है। नॉन स्टिक प्लेट में ही आपको मिलता है, ग्रिल टाइप के इसके प्लेट हैं जो काफ़ी अच्छा एफिशिएंटली काम करते हैं। ऑटो लॉक लीच इसमें लगा हुआ है तो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा जब आप इसे बंद करेंगे। पावर इंडिकेटर्स इसमें भी आपको मिल जाते हैं, ऑयल ट्रे आपको इसमें मिल जाती है। वारंटी की अगर बात की जाए तो दो साल की वारंटी आपको इसमें मिलती है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। वेट की अगर बात की जाए तो 1.7 केजी वेट आपको मिलता है। तो दोस्तों अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है 2000 से 2500 के बीच में, तो ये वाला मॉडल आपके लिए एकदम परफेक्ट रहेगा, आपको लंबे समय तक सर्विस देगा। इसका वैसे प्राइस जो चलता है वो तीन हज़ार आठ सौ रुपये के लगभग चलता है, लेकिन अभी ये आपको अट्ठाईस सौ रुपये के लगभग मिल रहा है। तो इसे भी आप जरूर जाके चेकआउट कीजिएगा, इसका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। हो सकता है कुछ ऑफर्स चल रहा हो और उसको आपको ये रेट्स और कम दाम में मिल जाए, तो जरूर चेकआउट कीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक इसका भी आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर फाइनली बात की जाए नंबर वन की, तो नंबर वन पे हमने लिया है वी गार्ड का ग्रिल किंग प्लस। काफी जबरदस्त मॉडल है, 1500 वाट की कैपेसिटी में आपको मिलता है और इसमें एक टेम्परेचर नॉब दिया है जिसमें चार सेटिंग्स आपको मिल जाती है। तो जब आप सैंडविच बनाते हैं, किसी भी चीज़ को ग्रिल करते हैं, क्योंकि इसका टॉप पूरा खुल जाता है 180 डिग्री, तो आपको टेम्परेचर नॉब में आप चार सेटिंग्स कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप हीटिंग कर सकते हैं। तो ये मुझे काफ़ी बढ़िया ऑप्शन लगा, बहुत ही एडवांस है, काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी में ये आपको मिलता है। और इसके अगर फीचर्स की बात की जाए तो इस पर आप मल्टीपर्पज़ कुकिंग कर सकते हैं, जो भी आप चाहें। एडजस्टेबल इसका हिंग है, तो मैंने बोला 180 डिग्री पूरा खुल जाता है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है।
एलईडी इंडिकेटर्स आपको मिलते हैं, तो अगर रेड जल रहा है इसका मतलब उसमें हीटिंग ऑन है, हीटिंग चल रही है, और अगर ग्रीन इंडिकेट कर रहा है इसका मतलब कि वो रेडी है, बिल्कुल गर्मा गर्म, और आप उस पर कुछ भी कुक कर सकते हैं। Food grade quality non stick coating काफ़ी बढ़िया दी हुई है और वाकई में काफ़ी अच्छा काम भी करती है। ऑयल कलेक्टर आपको इसमें देखने को मिल जाता है। वारंटी की अगर बात करें तो एक साल की वारंटी आपको इस पर मिलती है। वेट की अगर बात की जाए तो 2.1 केजी वेट में आपको मिलता है। तो दोस्तों अगर बात की जाए इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो साढ़े तीन हज़ार रुपये का एमआरपी है, लेकिन ये आपको दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये यानी तीन हज़ार के लगभग मिल जाएगा। तो आप इसे भी जरूर जाके चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको दो स्लाइस से ज़्यादा स्लाइस वाले मॉडल चाहिए तो उनके भी लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाले हैं, जो सबसे बेस्ट हैं वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपकी फैमिली बड़ी है और अगर आपको एक साथ चार स्लाइसेस बनाने हैं, चार सैंडविचेस बनाने हैं, तो वो नीचे आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सजेशन मिल जाएंगे। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई सवाल है या नहीं भी है तो प्लीज़ कमेंट में मुझसे पूछ लीजिएगा, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।